Hello and welcome to the world of civil Guruji. Civil engineer training institute में आप सभी का स्वागत है। मैं सुदीप कुमार अग्रवाल, स्ट्रक्चर डिजाइनर और आप सभी के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि एक बीम का रेनफोर्समेंट कैसे निकाल सकते हैं। रेनफोर्समेंट कैसे निकाल सकते हैं मतलब उसका top main bar, top extra left side में, टॉप एक्स्ट्रा राइट साइड में, या फिर bottom main bar, bottom extra कैसे निकाल सकते हैं ये देखिए पूरा, वो भी एक्सेल में। कोई कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं, कोई कॉपी नहीं, कोई पेन नहीं, सिर्फ चुटकी में निकलेगा। एक्सेल में फॉर्मूला डाले फिर निकाले। एक चीज छूट गई, नंबर ऑफ स्टिरअप। देखना है आज कि नंबर ऑफ स्टिरअप कैसे निकाल सकते हैं, वो भी उसी तरह। आपको कोई कैलकुलेटर नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, पूरा एक्सेल में सॉल्व होगा और सिर्फ एक बार फॉर्मूला लगाना है, हर बार वो अपने आप सॉल्व करेगा। हम लोग सिर्फ एक बीम में नहीं निकाल रहे, अलग अलग तरह की बीम के लिए सिर्फ एक एक्सेल बनेगा। जैसे ये पहला बीम का केस मानो, यहाँ पर क्या हो रहा है, कॉलम है, यहाँ पर बीम है। ये क्या हो सकता है, कॉलम तो समझ में आ रहा है, बीम खाली कैसे हो सकती है? यहाँ पर कोई दूसरी बीम हो सकती है या फिर ये कैंटिलीवर बीम हो सकती है। इस तरह से कुछ भी केस हो सकता है। दूसरा, इस तरफ बीम आ गया, इस तरफ कॉलम हो, या फिर इस तरफ भी कॉलम, इस तरफ भी कॉलम, या फिर एक और केस हो सकता है दोनों तरफ बीम हो। परंतु ये केस आपको बहुत रेयर लगेगा, आपको लगेगा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि दोनों तरफ बीम हो। ये होता है सेकेंडरी बीम के केस में। सेकेंडरी बीम क्या होती है, वो प्राइमरी बीम के ऊपर रेस्ट करती है। इस तरफ भी आपकी एक प्राइमरी बीम, इस तरफ भी एक प्राइमरी बीम। ये चारों केस को एक ही एक्सेल सॉल्व कर सकता है। अपन लोग जिसको नाम दे रहे हैं टाइप वन एक्सेल। अब सॉल्व करने के लिए चलते हैं। अब नंबर ऑफ स्टिरअप देखते हैं पहले मैनुअली कैसे निकाल सकते हैं। जब तक मैनुअली नहीं बन सकता एक्सेल में नहीं बनाएंगे। सबसे पहले कॉन्सेप्ट डेवलप करना चाहिए, फिर उसके बाद सॉल्व करेंगे। तो कॉन्सेप्ट के लिए नंबर ऑफ स्टिरअप निकालना है। नंबर ऑफ स्टिरअप का फॉर्मूला अभी तक आप देखते आ रहे होंगे हमारे वीडियोस, तो बहुत वीडियोस में यह एक्सप्लेन किया गया है कि ये नंबर ऑफ स्टिरअप निकालते कैसे, इसका फॉर्मूला कैसे आया। अभी देखते हैं नंबर ऑफ स्टिरअप कैसे निकाल सकते हैं। Length divide by spacing plus one. Length क्या हो रही है, जो आपकी अनसपोर्टेड लेंथ है या फिर बीम की जो लेंथ है उस पर आपकी बात हो रही है। यहाँ पर जो आपको लेंथ दिया है वो क्या है, सेंटर टू सेंटर दिया है। तो हमें लेंथ चाहिए, ये जो ग्रीन कलर का दिख रहा है इसकी लेंथ चाहिए। अब ये लेंथ निकालने के लिए अपन को सेंटर टू सेंटर पता है, तो सेंटर टू सेंटर में ये रेड कलर का दिख रहा है, मतलब कॉलम का आधा हिस्सा माइनस कर सकते हैं। कॉलम का आधा हिस्सा मतलब 400 डिवाइड बाय 2 जो कि 200 है। तो आप यहाँ लिख दिए टोटल लेंथ 3000 माइनस 400 बाई 2। अब आपको इतना पोर्शन एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ रहा है, बीम का आधा, तो आपने वो लिख दिया, बीम का आधा ऐड किए, डिवाइड बाय स्पेसिंग, स्पेसिंग जैसे 130 दिया है प्लस 1। तो इस तरह से आप मैनुअली सॉल्व कर लिए। अब देखते हैं इसको एक्सेल में सॉल्व करने के लिए क्या क्या चीज़ की ज़रूरत है। एक्सेल में सॉल्व करने के लिए अपन को दो मेन फॉर्मूले की ज़रूरत है। जो बेसिक फॉर्मूला है प्लस माइनस वो तो ठीक है, दो एक फॉर्मूले की ज़रूरत है। एक फॉर्मूले का नाम है इफ फॉर्मूला, दूसरा है राउंड अप फॉर्मूला।
अब देखते हैं इसको थोड़ा सा और कि इफ फॉर्मूला क्या होता है, राउंड अप फॉर्मूला क्या होता है। इफ फॉर्मूला के तीन हिस्से होते हैं। सबसे पहला उसको कंडीशन देना पड़ता है, जिसको बोलते हैं एक्सेल के टर्म में लॉजिक। अब ये जब कंडीशन या लॉजिक सही है तो क्या रिजल्ट दे, तो उसको बोलते हैं ट्रू केस और दूसरा फॉल्स केस। इस तरह से एक्सेल में वर्क करता है। इसको और भी जानेंगे एक्सेल के पार्ट में। दूसरा round up formula. Round up formula क्या होता है, कोई भी आपने नंबर दिया है उसको राउंड अप कर देगा। जैसे 8.3 दिया है तो उसको वो 9 बना देगा, चाहे वो 8.1 हो तो भी उसको 9 बना देगा। राउंड अप जो भी वैल्यू है उसको नेक्स्ट डिजिट पे ले जाएगा। अब इसके बाद पूरा सॉल्व करते हैं एक्सेल पे।
कहीं आपको अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को LIKE करें। ऐसा लग रहा है कि किसी इंजीनियर की हेल्प कर सकता है तो उसको शेयर करो। इसी तरह के और लेक्चर्स आपको चाहिए तो चैनल को SUBSCRIBE करो, बेल आइकन को दबाना ना भूलें क्योंकि उससे आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगी।
लास्ट लेक्चर में हमने सॉल्व करके देख चुका कि बॉटम एक्स्ट्रा तक कैसे निकालें। आज के सेशन में हम देखने वाले हैं स्टिरअप का कैसे सॉल्व करना है। अब ये स्टिरअप भी मेंशन है कि कौन सा है, टू लेग स्टिरअप, तो डिस्क्रिप्शन में लिख दिया two leg stirrup. Number of items कितने होंगे, नंबर ऑफ आइटम्स तो सेम ही रहेंगे, इज इक्वल टू 2। यहाँ पर नंबर ऑफ आइटम्स क्या इंडिकेट कर रहे थे कि कितनी बार वो बीम रिपीट हुई है। अब डायमीटर ऑफ बार, स्टिरअप की बात हो रही तो एट एम एम जितना दिया है एंटर। अब यहाँ पर हैश आ गया है तो इसको कैसे हटा सकते हैं, इस पर क्लिक किए, कंट्रोल 1, यहाँ पर जनरल पे गए और ओके कर दिए, हट जाएगा। अब नंबर ऑफ बार निकालना है, इसमें थोड़ा सा ध्यान देंगे। कटिंग लेंथ इसकी बहुत आसान है, उसको मैं अभी नहीं बता रहा हूँ आपको, सिर्फ नंबर ऑफ बार में फोकस कर रहे हैं हम। पहले वहाँ पर जो फॉर्मूले लिखे थे एग्जैक्ट वही लिखते हैं। नंबर ऑफ बार के लिए क्या फॉर्मूला लिखे थे, 3000 माइनस फोर हंड्रेड बाई टू, जो कि आपका कॉलम का हाफ था, प्लस टू हंड्रेड बाई टू, जो कि आपके बीम के हाफ पोर्शन ऐड किए। मतलब क्या बोल रहे हैं, कॉलम के कारण माइनस हो रहा है, बीम के कारण ऐड हो रहा है। किस पे हो रहा है, आपका सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस पे। मिटा देता हूं मैं, इज इक्वल टू, ये क्या है आपका centre to centre distance, plus और माइनस किसके ऊपर डिपेंड करेगा ये, प्लस कब होगा जब आपका बीम हो, माइनस कब होगा जब कॉलम हो। तो एक कंडीशन डाले इफ, यहां पर जो लिखा है वो क्या है, वो कॉलम लिखा है। ये फॉर्मूला देख पा रहे हैं, वरना मैं इसको नीचे भी लिख दूंगा फिर से, यहां से देख सकते हैं आप। If B three is equal to column, कहीं वो कॉलम लिखा हुआ है, कहीं कॉलम लिखा हुआ है तो क्या होना चाहिए, अभी थोड़ी देर पहले देखे माइनस करना है अपन को, तो माइनस कितना, उसका सेक्शन का हाफ। कहीं वहीं पर कॉलम के जगह बीम होता तो एडिशन होता, तो प्लस कितना होगा, इतना ही, डिवाइड बाय 2, ब्रैकेट बंद। ये क्या हो गया आपका पहले कंडीशन के लिए। अब दूसरा सपोर्ट के लिए करें तो प्लस, फिर से इफ कंडीशन, अब यहाँ वाला section support two is equal to column, inverted comma बंद, कॉमा, कहीं ये कॉलम हुआ तो माइनस कितना होगा, जितना उसकी विड्थ है डिवाइड बाय टू। एडिशन कितना करना पड़ेगा, जितना उसकी विड्थ है डिवाइड बाय टू, ये कॉलम ब्रैकेट बंद। यहां से आपकी क्या निकली, लेंथ निकली। लेंथ निकाला है बस। लेंथ कैसे निकाले, three thousand minus four hundred by two plus two hundred by two, ये क्या हो गई आपकी लेंथ हुई। इसको किससे डिवाइड करना है आपको, स्पेसिंग से, डिवाइड बाय वन थर्टी करना था। सेम कॉन्सेप्ट आपका यहाँ पर भी लगेगा। जो भी डाटा लिखा है, जो भी इक्वेशन लिखा है, उसमें क्या करना है, स्टार्टिंग में एक ब्रैकेट डालना है, एंड में एक ब्रैकेट डालना है, और डिवाइड बाय क्या कर देंगे आप, स्पेसिंग। स्पेसिंग यहाँ पर लिखी हुई है। हरदम ध्यान रखेंगे, कोई वैल्यू नहीं लिखेंगे। वैल्यू लिखने का काम आपका स्टार्टिंग में था, उसके बाद से वैल्यू नहीं लिख रहे, सिर्फ फॉर्मूला बनाते जा रहे हैं आप। ये अब लेंथ डिवाइड बाय स्पेसिंग हो गया। आपके फॉर्मूले में क्या होता है, एक एक्स्ट्रा ऐड भी करना रहता है, तो यहाँ पर जैसे प्लस वन लिख सकते हैं, वही आप सेम यहाँ पर आखिरी में गए प्लस वन कर दिए। अब जो ये 23.3 वैल्यू आई, ये हम इतनी नंबर ऑफ बार तो हो नहीं सकती। नंबर ऑफ बार हरदम क्या होगा, होल नंबर होगा। मतलब मैं 23 बार ले सकता हूँ या 24 बार ले सकता हूँ, 23.3 बार तो ऐसे ले ही नहीं सकता। अब मुझे लेना क्या चाहिए, 23 बार लेना चाहिए कि 24 बार लेना चाहिए। सबसे पहले ये ध्यान देते हैं। मैं 23 बार लिया तो क्या होगा, स्पेसिंग जो 130 की दिया था मुझे उससे ज़्यादा प्रोवाइड करना पड़ेगा, स्पेसिंग थोड़ी सी बढ़ानी पड़ेगी, जो कि अलाउेबल नहीं है। स्पेसिंग जो दिया गया है उतना ही प्रोवाइड करना है, उससे कम स्पेसिंग में कर सकते हैं, उससे ज़्यादा स्पेसिंग नहीं प्रोवाइड कर सकते। तो इसके कारण हरदम अपन को क्या चलेगा, 24 चल सकता है, परंतु 23 नहीं चल सकता। मतलब जो भी नंबर आया है उसको अपन लोग को नेक्स्ट होल नंबर में लेके जाना है। जैसे 23.3 है तो नेक्स्ट होल नंबर क्या है, 24। तो एक तरह से बोल सकते हैं उसकी अप वैल्यू कर रहे हैं, तो इसको बोलते हैं राउंड अप। तरीका इसका, इसका तरीका क्या है, मैंने स्टार्टिंग में भी बताया, is equal to round up लिखना है, ब्रैकेट डालें, नंबर, नंबर के जगह आप कोई सा भी नंबर डाल सकते हैं। जैसे ये एक नंबर है, मैं इसको क्लिक कर देता हूँ, कॉमा जीरो लिखिए। इसका कॉन्सेप्ट बाद में कभी बताऊंगा कि ये जीरो क्यों लिखते हैं, इसमें और नंबर लिखते हैं तो उसका क्या मतलब है। तो ये 24 बन गया। सिमिलरली यहाँ पर स्टार्टिंग में डाले, एकदम स्टार्टिंग में इक्वल टू के बाद round up, R O U N D up, एक ब्रैकेट डालेंगे, एकदम आखिरी में चले जाएंगे, कॉमा जीरो, ब्रैकेट बंद, एंटर कर देंगे, आपका फॉर्मूला जनरेट हो गया।
अब इससे क्या हुआ, नंबर ऑफ बार मैंने यहाँ से निकाला तो मुझे फ़ायदा क्या मिला? ये तो मैं हाथ से भी कैलकुलेट कर सकता था, परंतु जैसे आप सेक्शन में चेंज किया, जैसे यहाँ पर कॉलम आ गया, समझो दोनों तरफ कॉलम वाला केस है, कॉलम की कुछ विड्थ दी होगी, मान लेता हूँ 300 दी है, तो ये अपने आप नंबर चेंज कर लिया। मेरा बीम की लेंथ कुछ और हो तो अपने आप नंबर ऑफ बार निकाल रहा है, मुझे फिर से कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही। कोई सा भी केस हो वो अपने आप सॉल्व कर रहा है। हमने केसेस देख चुके हैं कि वो क्या-क्या हो सकते हैं, उनमें से कोई सा भी केस हो वो अपने आप सॉल्व करेगा। अब कटिंग लेंथ की बारी, ये आप खुद निकाल सकते हैं। इसमें तरीका क्या है, इक्वल टू जो आप मैनुअली सॉल्व कर रहे हैं उसको यहाँ पर लिखना है। फिर से बोल रहा हूँ, जो भी आप मैनुअली सॉल्व कर रहे हैं उसको लिखना है, परंतु लिखोगे कैसे, इनके टर्म में। जैसे आप सेक्शन की बात हुई तो बीम का सेक्शन दिया हुआ है, तो आप वैल्यू यहाँ से लेंगे, खुद लिखेंगे नहीं यहाँ पर। होपफुली मुझे लगता है आप बना सकते हैं इसको। आपको और डिटेल में सीखना है कि हर एक, जैसे ये बीम टाइप 1 हुई, बीम टाइप 2 कैसे सॉल्व करेंगे, फुटिंग का कैसे निकालें, स्टीरअप का कैसे निकालें, स्टीरअप में भी 2 लेग स्टीरअप, 4 लेग स्टीरअप का कैसे निकाल सकते हैं। इस तरह से अलग-अलग केसेस, स्लैब में 2 way slab, 1 way slab, circular slab, इन सबको एक्सेल में कैसे सॉल्व करें ये पूरा जानना है तो आपको वो Corporate Training Course में bar bending schedule Advanced में मिलेगा, या फिर आप कॉल करो 9111001234। मिलते हैं अगले सेक्शन में, जब तक के लिए बने रहिए civil guruji के साथ।
करना है खास तो चलो हमारे साथ, करना है खास तो चलो हमारे साथ, सिविल की बात गुरुजी के साथ।